दोस्तों, नवजात शिशु की मालिश उसके शारीरिक विकास और तंदुरुस्ती के लिए बेहद ज़रूरी है। मालिश करने से बच्चे की हड्डियाँ मजबूत बनती है, साथ ही मालिश करने के बाद बच्चों को नींद भी अच्छी आती है और वो एक्टिव भी रहते हैं। बच्चे की मालिश करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि इससे ही बच्चे की त्वचा को पोषण मिलता है। तो दोस्तों, ऐसे में कौन सा तेल बच्चे के लिए बेहतर होगा, ये कन्फ्यूज़न मन में हो जाता है। ऐसे तो बाज़ार में कई तेल उपलब्ध है, लेकिन मैं आज एक ऐसे तेल के बारे में बताऊंगा जो पूरी तरीके से हर्बल और कई गुणकारी लाभकारी जड़ी बूटियों के साथ कई विटामिन से मिलकर बना हुआ है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग growmed ad vitamin baby oil के बारे में पूरा डिटेल्स जानेंगे। जैसे इस ऑयल को कौन से कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, इसमें मौजूद ingredients कौन कौन से हैं, इस ऑयल के फ़ायदे क्या हैं, इसे बच्चे को कब मालिश करना चाहिए और साथ ही इस ऑयल का प्राइस कितना है। तो दोस्तों, वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा एंड तक जरूर देखें ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रणधीर, आप लोग का अपना YouTube channel medicine enquiry and health tips में स्वागत करता हूं। दोस्तों, a.d vitamin baby oil को growmed प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। अगर हम लोग इसमें मौजूद ingredients की बात करें तो इसमें अजवाइन, लहसुन, दसमूल, मसूर, जायफल, अरंडमूल, शंखपुष्पा, olive oil, vitamin A, vitamin D और विटामिन ई शामिल है। तो चलिए अब हम लोग इसके फ़ायदे के बारे में जानते हैं कि अगर किसी बच्चे को इस तेल की मालिश की जाए तो क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। दोस्तों, a.d vitamin oil की मालिश से बच्चे की हड्डियां मजबूत होती है, साथ ही मांसपेशियों का विकास होता है। इसके अलावा ये तेल शिशु के त्वचा को पोषण देकर सुरक्षित रखता है और उसे कोमल भी बनाता है। साथ ही बच्चे के त्वचा को स्वस्थ रखकर इन्फेक्शन से भी बचाता है। दोस्तों, तेल मालिश के बाद बच्चे को आराम महसूस होता है और वह गहरी और अच्छी नींद लेते हैं और शिशु का आरामदायक नींद उसके शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, ये तेल काफ़ी हल्का और इसका सुगंध भी अच्छा होता है, साथ ही इस तेल का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अब हम लोग जानते हैं कि a.d vitamin oil का इस्तेमाल कैसे करें। तो दोस्तों, बच्चे को जो भी तेल मालिश कर रहे हैं वो तेल मालिश करने से पहले अपने हाथों को अच्छे से क्लीन कर लें और हल्के हाथों से शिशु के हाथों, पैरों और शरीर में तेल को लगाएं। ऐसे तो आप सुबह और शाम दोनों टाइम तेल को मालिश कर सकते हैं और साथ ही बच्चे को नहलाने के आधे घंटे के पहले भी मालिश कर सकते हैं और नहलाने के आधे घंटे के बाद भी मालिश कर सकते हैं। शिशु के जन्म लेने के दूसरे दिन से ही आप इस तेल की मालिश कर सकते हैं। और अब हम लोग growmed ad vitamin baby oil के प्राइस के बारे में जानते हैं। तो इसका प्राइस एक सौ सत्तर रुपया पर सौ एम एल है। ये तेल आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, साथ ही इसे आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आप लोग के मन में किसी तरह का सवाल या सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम उसका टाइम टू टाइम ज़रूर रिप्लाई करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे channel medicine enquiry and health tips को subscribe कर लें और बेल आइकन का दबाएँ ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।
तब तक दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।